कक्षा 11 की NCRT पाटे करम पर आधारित गड़ित की पुस्तक का अध्याय नंबर 6 लीनियर इनिक्विलिटी जैनी की रेखिक SME का है बच्चों पर पढ़ रहे हैं 6.2 प्रश्ण माला तक के सारे प्रश्ण हमने डंग से हल कर लिए आशा करता हूं आप सभी ने रफ कोपी में हल करके उनको ग्रेकारे की कोपी में वैसे ही प्रश्ण किया है जैसे बच्चों आपको एक्जाम में करना होगा अब बच्चों अब तक हम पढ़ रहते एक रेक एक समीका उसको हल करना हमने सीका 6.1 संख्या रेका पर निरूपन हमने सीका 6.1 में 6.2 में बच्चों आलेखी विदी से हमने हल करना सीका अब दो समीका होगा कंबाइंड सॉलीशन अपन निकालेंगे आप या ठीक है तो उधान के माद्यम से में समझाता हूं आपकी पार्टे पुस्ता का उधान नमबर बारह एक्स प्लस वाई से बड़ा और बराबर है पांच बड़ा है बराबर एक्स माइस वाई से बराबर या सबसे पहले है इसका लेता हूँ ज्या परर यका मान 0 रखें मैं 2-34567 थो यह आँकर रखेंगे ऐक्स कमान 5 आएगा तो यह प snippet वार रपस क्या क्या पस आगया एक्स का मान 0 रखेंगे तो y का मान 5 आएगा तो यह पॉइंट बच्चों में रपास कितना गया है 0,5 तो यह जो लाइन मनने आदा को यहां से इसको मैं मिला रहा हूं बच्चों यह मिला दिया पनना है यह लाइन कौन सी बनी x प्लस y बराबर 5 अब हमें ऐसमीकाच यह तो दोनों कमान 0 रखते हैं तो दोनों कमान 0 रखेंगे तो satisfy विल्कुल नहीं करेंगा क्योंकि ना तो 0 5 के बराबर होता है ना 5 से बड़ा होता है तो परे मूल बिंदू से परे हमारा अंसर आगा एक बार रुको एक लाइन वह पन और बनाता है इस तरह से लाइन चलेगे बच्चों मारे पास यह कौन सी लाइन है बराबर तीन के अब दोनों में जिरो जिरो पर रखते हैं तो इसमें मैं जिरो जिरो रहे हूँ तो 0-0, 0 का 0 3 से सोटा होता है, बिलकुल होता है सेडिस्फाई कर रहा है यानि की मूलविंदु की और यहां से बच्चों का चलेंगे यह मूल बींदू की और यह हमारा एरिया बनेगा ठीक है एग्रियों यहां पर यह जो सरण रेखा है वो भी इसके हल शेत्र में शामिल होगी क्योंकि इसके लिए कलर वही लेता है पर जीरो जीरो रखने पर सैडिस्वाई नहीं कर रहा तो परे यानि कि इस तरफ अब यहां से लेकर अपन बात करें यह इन दोनों का कंबाइंड शेत्र आजाएगा यानि कि इन दोनों से प्राप्त हल शेत्र आपास आजाएगा अब दोढ़ा कोई दिखातों धीस थे हमारी ये वाली लाइन दोनों कमबाइने ये वाला जो डार्क दिखाे देरी रहा है बच्चो डार्क नीला ये मारा कमबाइन डेरी ट्बाया ़हाँ सब्सक्रावर टी onam का मन पांच प्राप्त होगा ऐसे तुम्हां पूरी लिखनी पड़ीगी बात समंग में आगी बढ़े थोड़ा सागे नेक्स्ट दूसरा प्रिश्ण यहा लेकोर 1450 तो बच्छो जहांस से रहो सबसे बहले हें यहाफर प्लोटिंग कर लेते हैं रखें एक दो तीन 4 5 6 7 8 9 ठीक है यहां पर आजो एक दो तीन चार 5 6 7 8 9 10 इधर नेगेटिव चली जाएंगे नेगेटिव यहां पर रखने की फिलाल आउशकता पड़ेगी नहीं तो हमने ग्राफ में लिया भी नहीं है बच्छो वाई कमान जीरो रखें तो एक्स कमान आठ पराप्त होगा बो दूसरा एक्स कमान जीरो रखते हैं तो वाई कमान 10 पराप्त होगा तो यह हमारे को मिलेगा 0,10 अगर इनको मिला दूम है तो मारे पास यह लाइन बच्चो बिलकुल बन जाएगी यह कौन सी लाइन होगी 5 एक्स प्लस 4 वाई बराबर 40 वाली जीरो जीरो पर बाद में तो यह हमारे लाइन इस तरह से बन जाएगी एक्स ब्राबर 2 की ओगी अब वाई बराबर 3 की बनाते हैं यह बराबर 3 एक्स अक्ष के समान तरह बनेगी यह बराबर 3 की बन गई हाना अब इन तीनों का अलग-अलग करते हैं पने ना सबसे पहले यहां पर 00 रखते हैं तो 0040 से तो छोटा होगा जीरो प्लस जीरो इसका मतलब मूल बिंदू की और तो यहां से हम मूल बिंदू की और लाइन खीशते हैं यह लो और हल जेत्र में सरर्रेखा पर सभी बिंदू शामिल होंगे क्योंकि बराबर का चिन्द भी है X बराबर 2, X का मान जीरो यहां पर रखते हैं तो 02 से बड़ा भी नहीं है, 02 के बराबर भी नहीं इए इसका मतलब aby तो एक्स ब्राबर दो मतलब वाई ब्राबर य के पैलल इसका मतलब यह बच्छो अगेंस्ट ओरीजिन मूल बिंदू से परे इसका कंभाइनद एरिया इस तरफ कोल बिंदू से परे है तो इसका मारकर कौन सा ये वाला था तो यह हमारी लाइन तो यहां से उपर की तरफ चलो जाब देख पा रहे होंगे सब्छे है तो जो इन तीनों का कंभाइड एरिया कि इन तीनों का त्ष्मांसा बन रहा है देखू देख पार होगे सभी इन तीनों कम्बाइंड एरिया को ये लीजिए थोड़ा और सिस्टेमेटिक कर ले ना बच्चो उसको ठीक है यह मारा कम्बाइंड एरिया में प्रात हो गया देखो यहां पर सिस्टेमेटिक तरीके से सारी थोरी तुम लिखे लोगे कम्बेंड एरिया तो बना लोगे आपको दिखाई भी आराम से बनाना मैंना सिखा दिया यानिकी X और Y दोनों 0 से बड़े, 0 से बड़े, 0 से बड़े, 0 से बड़े, सिसका मतलब प्लस-प्लस ता मित्लीक क्या होगी, प्लस-प्लस इसवाइले पहले कोडिने में हमारा कम्बाइंड एरिया आए गा तो क्यों इसकी हमें बनानी है बच्छो वाई का मान जीरो रखोगे तो सो में आठ का भाग देने पर डेटा थोड़ा जयदा बढ़ा जाएगा तो पैमाना जयदा माल लेना एक बढ़ा खाना मरा बर पांस सेंटिमेटर इस तरह से माल लेना ठीक है तो मैं इसी में तुम रखोगे तो बच्छों कितना जाएगा उस्इस साधा ज्यां अन कुई चार से काटोगु कि दो babatt खषाण की ऐसी ईस साड़े पास 33 के सम्थिंग जीरो और हंड्रेड बाइट रिए लाइन हमने बना दी जब यहां पर हम 00 रखते हैं इस समिकड में तो जीरो प्लस जीरो सो से चोटा होगा सेडिस्फाइगा तो मूल बिंदू की और तो मूल बिंदू की और हमने एरिया बना दिया इसको शो कर दो इसमझ में आगया होगा आपके बहुत आसान है तो मेरे साइब से सारे एकजांपल समझाने के आउसके हैं और कोई अलग बचो y कमान 0 रखने पर x कमान 8 आ जाएगा तो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो 8,0 x कमान 0 रखने पर y कमान 4 आ जाएगा 1,2,3,4,5,6 तो 0,4 ये पहली लाइन बचों मारी बन गई ये ये रही ठीक है next y कमान 0 रखने पर x कमान 4 आ जाएगा इसके रिए कलर अलग ले लो बच्चों 4,0 x कमान 0 रखने पर y कमान 8 आ जाएगा तो ये 7 और ये 8 0,8 ठीक है तो ये बच्चों यू जा रहा है इसको ऐसे काटते जाएगा देखो ये कमान डेरे की बात करता है न ध्यान से देखना अब यहाँ पर 0,0 रखते है तो 0,8 से शोटा है सैटिस्फाई कर रहा है तो तो यहां से भी मूलबिंदू की और तो यह वाली लाइन है न ये लो ठीक है बच्चों अब हमारे पास दो लाइन्स हो रहा है एक्स इस गड़ेजन इक्वल टू जीरो वाई इस बड़ा और जीरो के बराबर इसका मतलब प्रथम चतुधाश में तो इन चारों का प्रश्चों यह यह वारे को दिखाए दे रहा होगा मेरे साब से बस यहां पर तुम्हें चारों ग्राफ लिख देना तुम्हारा आंसर आजागा जहां जान लाइन कीच रहें वाँ पर सबकी सभीकण लिख देना होतासान है कर लोगे देखो प्रोपर सॉलुशन भी आप इसी तरह के एक्जाम्पल्स और आपको देखने को मिल सकते हैं आप खुद भी बना सकते हो और इन ही पर आधारित आपकी 16.3 प्रश्माला पूरी होगी बच्चों तो एक बार सभी अपने इस तरह पर कोशिश करो फिर सॉलुशन देखकर वीडियो से मैच करो धन्यवाद झालता है।